तो आज हम बात करेंगे कि कैसे आप PTM Cash के दूरू Amazon पर शॉपिंग कर सकते हो या फिर आप PTM Cash के दूरू कैसे Amazon.in के Gift Card खरीच सकते हो तो आईए चल्दी से शुरू करते हैं तो हमें सबसे बेले ZINGOID.com पर जाना है तो आईए चल्दी से वेबसाइट पर चलते हैं वेबसाइट पर जाने के बाद आपको लॉग इन और साइन अप के लिए दिखाएगा अगर आपका अकाउंट नहीं है तो साइन अप करने जी वरना आप लॉग इन भी कर सकते हो फेस्बुक के तरू तो अब इस केस में मैं फेस्बुक के तरू लॉग इन कर रहा हूँ अब जैसे कि आप लॉग इन कर चुके हो आपको साइन आपको लिखना होगा ZINGOID सर्च बार में ZINGOID लिख दीजिए ZINGOID Gift Card पर क्लिक करें यहाँ पर क्लिक करने के बाद एक डिनॉमिनेशन सेलेक्ट कर लिजिए डिनॉमिनेशन से मेरा मतलब है वैल्यू एड टू काट कर दीजिए अब काट पर चलते हैं जाने के बाद यूज सिंगोई आर्निंग को अंचेक कर दीजिए अब प्रोसीड टू पेई रुपीज हंडर्ड पर क्लिक करें क्लिक करने के बाद सिलेक्ट वान अफ इस बिलो वालेट के अंदर पेडियेम को सिलेक्ट कर लिजिए अब पे नाउ पर क्लिक करें अब यहाँ पर आपको अपना नंबर डालना है चल इसे प्रोसीड कर लते हैं अब OTP जैसे कि मेरे नमबर पर आ चुका है अब मैं उसे एंटर कर रहा हूँ अब पे रूपीज 100 कर देते हैं पेवेंट करने के बाद आपको जाना है माई ओर्डर्स पर आपको जाना है मोवर पर और आपके आगे कुछ ऐसी डिटेल्स आ जाएंगी उसके बाद एक ओर टाब खोल लीजिए पूपीजिंगोई.com का वेबसाइट पर जाने के बाद चलदी से यहाँ पर Amazon सेर्च कर लेते हैं सेर्च करने के दा Amazon Gift Card पर क्लिक करें और यहाँ पर 100 value सेलेक्ट कर लीजे क्योंकि previously हमने 100 रुपीज का जिंगोई का Gift Card लेए अब इसे आंचेक कर दीजे proceed to pay रुपीज 100 पर क्लिक करें इसे करने के जिंगोई Gift Card पर क्लिक करें और अब आपको डालनी है पुरानी values तो Gift Card Code है हमारा यह जिसको हम copy कर लेते हैं और gift card pin को भी copy कर लेते हैं तो आप देख सकते हो हमारा gift card हो चुका है अब हमें यह पर visa पर select कर लेना है अब जल्दी से pay now उपर click करते हैं तो आपको जल्दी से my orders पर जाना है click कर लेना है और आपके आगे है Amazon का gift voucher मैं पहले ही बता दूँ वैसे तो यह instant आ जाता है लेकिन कुछ rare cases के अंदर आपको 5 या 10 मिनट लग सकते हैं और आपको Amazon gift card मिल गया है वो भी Paytm कैसे वो भी मेना extra charge के तो चलिए Amazon की website पर जाके आपको add करके भी मैं दिखा देता हूँ वेब साइट पर जाने के बाद Amazon Pay पर क्लिक करें क्लिक करने के बाद add money पर क्लिक करें अब नीचे जाए और add it to your account पर क्लिक करें और जाने के बाद ही जो आपको एक code है पूरे code को copy करें और इसे यहां पर paste करती है अब मैं add it to your balance कर रहा हूँ और आप देख सकते हो मेरा balance 176 रुपीज हो चुक है और आप इस balance के साल Amazon पर shopping कर सकते हो उमीद करता हूँ वीडियो समझ आई आशा करता हूँ मैं आपसे और आप मुझसे चल्दी मिलोंगे अगली वीडियो में एच्छ मनाल signing out